सभी को नमस्कार, मेरे Inside Indian Politics चैनल में आपका स्वागत है. आज, मैं Unique Land Parcel Identification Number, ULPIN, योजना के बारे में बात करने जा रहा हूँ. ULPIN is a new initiative by the Government of India to assign a unique 14-digit identification number to every land parcel in the country. इससे एकल, एकीकृत भूमी रिकॉर्ड प्रनाली बनाने में मदद मिलेगी, जिससे लोगों के लिए अपनी भूमी का पता लगाना और उसका प्रबंधन करना आसान हो जाएगा. What is ULPIN? ULPIN का मतलब है विशिष्ट भूमी पार्सल पहचान संख्या. It is a 14-digit alphanumeric geospatial unique identification number that is assigned to every land parcel in India. संख्या भूमी खंड के स्थान, आकार और अन्य विशेष्टाओं पर आधारित है. ULPIN क्यों महत्वपूर्ण है? ULPIN कई कारणों से महत्वपूर्ण है. सबसे पहले, ये एकल, एकिकृत भूमी रिकॉर्ड प्रनाली बनाने में मदद करेगा. इससे लोगों के लिए अपनी भूमी का पता लगाना और उसका प्रबंधन करना आसान हो जाएगा. दूसरा, ULPIN भूमी विवादों को कम करने में मदद करेगा. प्रतियक भूमी पार्सल को एक अद्वितिये नंबर निर्दिष्ट करने से स्वामित्व विवादों की पहचान करना और उनका समाधान करना आसान हो जाएगा. तीसरा, ULPIN आर्थिक विकास को बढ़ावा देने में मदद करेगा. भूमी को ट्रेक करना और प्रबंधित करना आसान बनाकर, ULPIN रियल एस्टेट क्षेत्र में निवेश को प्रोधसाहित करेगा. ULPIN कैसे काम करता है? ULPIN को दो चरणिय प्रक्रिया के माध्यम से लागू किया जाता है. सबसे पहले, भूमी पार्सल का सर्वेक्षन किया जाता है और उनकी विशेषताय दर्ज की जाती है. दूसरा, भूमी पार्सल को एक अध्वितिय 14 अंकिय पहचान संख्या सो पी जाती है. सर्वेक्षन एवं पहचान की प्रक्रिया राज्य सरकारों द्वारा की जाती है ULPIN के लाव 1. भूमी रिकॉर्ड में पारदर्शिता बढ़ी 2. भूमी विवाद में कमी 3. एंप्रूव्ड लैंड मैनेजमेंट 4. आर्थिक विकास को बढ़ावा मिला नागरिकों के लिए ULPIN के क्या फायदे हैं? नागरिकों के लिए ULPIN योजना के कई लाव हैं, जिनमें शामिल है 1. इंक्रीस ट्रांस्पारंसी इन लैंड रेकॉर्ड्स ULPIN योजना एक एकल, एकीकरिद भूमी रिकॉर्ड प्रनाली बनाएगी जो सभी नागरिकों के लिए पहुंच योग्य होगी इससे लोगों के लिए अपनी भूमी का पता लगाना और उसका प्रबंधन करना आसान हो जाएगा और भूमी विवादों को कम करने में भी मदद मिलेगी 2. Reduced Land Disputes प्रतियक भूमी पारसल को एक अध्वितिये नंबर निर्दिष्ट करके योईलपी आइन योजना स्वामित्व विवादों की पहचान करना और उन्हें हल करना आसान बना देगी इससे भूमी मालिकों के अधिकारों की रक्षा करने में मदद मिलेगी और भूमी विवादों को हल करने की लागत भी कम हो जाएगी 3. Improved Land Management ULPIN योजना भूमी स्वामित्व का अधिक सटीक और अधितन रिकॉर्ड प्रदान करके भूमी प्रबंधन को बेहतर बनाने में मदद करेगी 4. Boosted Economic Growth ULPIN योजना भूमी को ट्रेक करना और प्रबंधित करना आसान बनाकर आर्थिक विकास को बढ़ावा देने में मदद करेगी इससे Real Estate सेक्टर में निवेश को बढ़ावा मिलेगा और नौक्रिया पैदा करने में भी मदद मिलेगी ULPIN को लागू करने की चुनोटिया क्या है? 1. The Cost of Implementation ULPIN योजना एक बड़े पैमाने की परियोजना है जिसके लिए महत्वपूर्ण निवेश की आवशक्ता होगी 2. The Accuracy of Land Records ULPIN योजना तभी प्रभावी होगी जब भूमी रिकॉर्ड सा टीक होंगे 3. राज्य सरकारों का सहयोग ULPIN योजना एक राश्ट्रिय परियोजना है लेकिन इसे राज्य सरकारों द्वारा लागू करने की आवशक्ता होगी इन चुनोतियों के बावजूद ULPIN योजना में बड़ी सफलता होने की सम्मावना है इस योजना में नागरिकों के लिए कई लाब लाने की ख्षमता है जिसमें पादरशिता में वृद्धी, भूमी विवादों में कमी और भूमी प्रबंधन में सुधार शामिल है ULPIN का भविश्य क्या है? ULPIN का भविश्य उज्ज्वल है इस योजना में बड़ी सफलता होने की सम्मावना है और इसमें नागरिकों के लिए कई लाब लाने की ख्षमता है भारत सरकार ULPIN योजना को लागू करने के लिए प्रतिबद्ध है और मुझे विश्वास है कि ये योजना सफल होगी मैंने कुछ तरीके दिये हैं जिनसे ULPIN को और बहतर बनाया जा सकता है 1. ULPIN योजना को नागरिकों के लिए अधिक सुलब बनाया जा सकता है सरकार ULPIN वेबसाइट को अधिक उप्योग करता अनुकूल बना सकती है और वेबसाइट पर जांकारी को क्षेत्रिय भाषाओं में अधिक सुलब बना सकती है 2. ULPIN योजना को और अधिक सुरक्षित बनाया जा सकता है सरकार ULPIN डेटाबेस को अनधिकरित पहुँच से बचाने के लिए कदम उठा सकती है 3. ULPIN योजना को अधिक अंतर सिंचाल निय बनाया जा सकता है इसे बनाने के लिए सरकार अन्य सरकारी एजेंसियों के साथ काम कर सकती है मेरा मानना है कि ULPIN योजना में बड़ी सफलता होने की सम्भावना है मुझे उम्मीद है कि भारत सरकार ULPIN योजना में निवेश करना जारी रखेगी और मुझे उम्मीद है कि यह योजना सभी नागरिकों के लिए सफल होगी conclusion Conclusion. ULPIN योजना देश में भूमी रिकॉर्ड प्रणाली में सुधार के लिए भारत सरकार की एक महत्वपूर्ण पहल है. इस योजना में कई लाव लाने की क्षमता है, जिसमें पारडर शिता में वृद्धी, भूमी विवादों में कमी और भूमी प्रबंधन में सुधार श मैं उन्हें जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा. लाइक शेयर सब्सक्राइब